आज SAN KITCHEN में बनने जा रहा है सत्तू का लिट्टी और चटनी। बिहार में बहुत ही ज़्यादा सत्तू का डिश फेमस है। मैंने आप सभी के साथ कई सारा डिश शेयर की हूँ, उन्हें भी आप ज़रूर ट्राई कीजिए। लेकिन आज की रेसिपी में कुछ ऐसा किया है जिसे आप घर में बहुत ही आसानी से बना सकें, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए बिना स्किप किए हुए। तो चलिए लिट्टी और चोखा बनाना शुरू करती हूँ। आप चाहे तो ओवन में भी बना सकते हैं, मैं इसे कढ़ाई में बना रही हूँ। लिट्टी बनाने के लिए मैं सबसे पहले सत्तू को ले ली हूँ। इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक को डाल देती हूँ। ये काला जीरा है, काला जीरा को मैं डाल दी। बारीक कटा हुआ मिर्च, लहसुन और प्याज को मैं डाल देती हूँ। मैं सारे चीज़ को इसमें डालकर अच्छे से मिला लूँगी। मैं इसमें सरसों का तेल डाल देती हूँ। सरसों का तेल डालने से जो लिट्टी है ये टेस्टी बनता है। इसमें मैं नींबू का रस गाड़ देती हूँ। आप चाहे तो यहाँ पे अचार का मसाला भी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ पे नींबू का रस गाड़ देती हूँ। और इसे अच्छे से आप मिला लें। सारे सत्तू को आप अच्छे से इसे पहले हाथों से मसल कर इसे मिला लें और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर सत्तू को आप मिला लें। आप इसमें ज़्यादा पानी को ना डालें, थोड़ा सा पानी डालकर ऐसे आप अच्छे से सत्तू को मिलाकर रख लें। बिहार में तो बहुत ही ज़्यादा सत्तू फेमस है। सत्तू आप इसे सान कर खाएं और या लिट्टी बनाकर खाएं या सत्तू का पूड़ी बनाकर खाएं। सत्तू सभी चीज़ों में ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और सभी लोग इसे पसंद भी करते हैं। मैं सत्तू को बनाकर रख ली हूँ। मैं गेहूं का आटा ले ली हूँ, ये नॉर्मल आटा है। इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक को डाल देती हूँ। नमक डालकर मैं इसे गूँथ लेती हूँ। आप इसे धीरे धीरे पानी डालकर आटे को आप अच्छे से गूँथ लें। आटा आप ज़्यादा गीला ना करें, आटा को आप सॉफ्ट आटा इसे गूँथ लें। आटा में आप पानी एक बार ना डालें, इससे आटा हमारा जो है गीला हो जाए। आप धीरे धीरे आटा में पानी डालकर और हाथों से मसल मसल कर इसे आप अच्छे से गूँथ लें। आप आटा को जितना ही अच्छे से गूँथेंगे आपका जो लिट्टी है उतना ही अच्छा से बनकर तैयार होगा। मैं आटे में से लोई को काट लेती हूँ। आप जितना बड़ा लिट्टी बनाना चाहते हैं उतना बड़ा आप लोई को काट लें। सूखा परथन लगा के अंगूठे से दबा दबा कर एक कटोरी के शेप में आप बना लें। ऐसे बनाकर सत्तू को आप भर लें। सत्तू को आप अच्छा से आप दबा दबा कर इसे भर लें, अंगूठे से दबाकर और आटे को बंद कर दें। अब बंद करके इसे गोल बना लें। यहाँ पर आप चाहे तो लिट्टी को आप हल्का चपटा भी बनाकर बना सकते हैं। मैं यहाँ पे गोल बनाकर ऐसे रख लेती हूँ। दूसरी बार मैं इसी तरह से आटे को काट लेती हूँ और लोई बनाकर अंगूठे से दबा दबा कर कटोरी के शेप में बना ली हूँ। इसमें मैं सत्तू को भर लेती हूँ। आप सत्तू कम ज़्यादा अपना अपना अनुसार भर सकते हैं। इसे अच्छा से बंद कर लेती हूँ और बंद करके और सत्तू को भर ली हूँ। इसी तरह से मैं सारे सत्तू को आटे में भर लेती हूँ।
मैं सारे सत्तू को आटे में भर ली। ये देखिए, मैं भर कर तैयार कर ली हूँ। कढ़ाई को गर्म करके इसमें मैं घी को डाल देती हूँ। घी डालकर और लिट्टी को आप इसमें डाल दें। सारे लिट्टी को आप डालकर ऐसे मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छे से सेक लें। इसे मैं धीरे धीरे पलटा लेती हूँ। आप इसे धीरे धीरे छोलनी से इसे पलटा लें और गैस को आप
गैस को आप लो फ्लेम पर इसे अच्छे से इसे ढककर पकाएँ। तो लिट्टी जो है ये अच्छे से पक जाएगी और इसे आप पलटा लें। आप सभी तो लिट्टी छान कर बहुत खाए होंगे, पर इस तरह का लिट्टी बनाकर खाएँगे तो ये लिट्टी जो है ये बहुत ही टेस्टी लगेगी और ये कम सामानों में बनकर तैयार होगा और तेल भी ज़्यादा नहीं लगेगा। और इस तरह की लिट्टी बनाकर खाएँगे तो सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। तो हमारा टेस्टी लिट्टी बनकर तैयार है। तो टेस्टी लिट्टी बनकर तैयार है। मैं इसे सर्व कर ली हूँ। लिट्टी और चटनी, ये टमाटर का चटनी है और सत्तू का लिट्टी बिहार में बहुत ही ज़्यादा फेमस है लिट्टी और चटनी। इसे सभी लोग खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। तो हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो नई नई वीडियो मैं इंस्टाग्राम पर भी डालती हूँ, आप चाहे तो वहाँ से भी देख सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी सत्तू का लिट्टी और टमाटर का चटनी बनकर तैयार है। तो आप सभी को टमाटर का चटनी और लिट्टी कैसा बना कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो आप सभी का कमेंट पढ़ना मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप सभी मुझे इसी तरह सपोर्ट करते रहें। आप सभी से मिलती हूँ कल नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें, हंसते रहें और मुस्कुराते रहें।